नमस्कार दोस्तों, मुनाफा अनुमान से अच्छा, एनपीए में आई गिरावट तो इस सरकारी बैंक ने दिया रिकॉर्ड डिविडेंड। दोस्तों, बैंक का मुनाफा चौथी तिमाही में अनुमान से बेहतर रहा है। बैंक के मुनाफे को लेकर अनुमान तीन हज़ार सात सौ तिरपन दशमलव छः करोड़ रुपए का था, लेकिन मुनाफा तीन हज़ार सात सौ संतावन दशमलव दो करोड़ रुपए दर्ज हुआ है। दोस्तों, केनरा बैंक ने बीते कारोबारी साल की चौथी तिमाही के नतीजों का ऐलान कर दिया है। बैंक ने एक्सचेंज फाइलिंग में जनवरी तिमाही, जनवरी मार्च तिमाही में हुए मुनाफे और कमाई की जानकारी दी है। बैंक का मुनाफा चौथी तिमाही में अनुमान से बेहतर रहा है। बैंक के मुनाफे को लेकर अनुमान तीन हज़ार सात सौ तिरपन दशमलव छः करोड़ रुपए था, लेकिन मुनाफा तीन हज़ार सात सौ संतावन दशमलव दो करोड़ रुपया दर्ज हुआ। दोस्तों, आगे की जानकारी देने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहता हूं, प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। दोस्तों, साल दर साल के आधार पर बैंक का मुनाफा तीन हज़ार एक सौ चौहत्तर दशमलव सात करोड़ रुपए से बढ़कर तीन हज़ार सात सौ संतावन दशमलव दो करोड़ रुपए हो गया है। इसके प्रोविज़न की बात करें तो ये तिमाही दर तिमाही आधार पर एक हज़ार आठ सौ निन्यानवे करोड़ रुपए से बढ़कर दो हज़ार चार सौ बेरासी करोड़ रुपए हो गई है। एक्सचेंज फाइलिंग के मुताबिक बैंक की एनआईआई ब्याज से होने वाली कमाई की भी अनुमान से बेहतर हो रही है। केनरा बैंक के एनआईआई को अनुमान नौ हज़ार तीन सौ अड़सठ दशमलव सात करोड़ रुपये था, लेकिन नेट एनआईआई नौ हज़ार पाँच सौ अस्सी करोड़ रुपये रहा। इस बीच बैंक के ग्रॉस एनपीए और नेट एनपीए में गिरावट देखने को मिली है। तिमाही दर तिमाही के आधार पर बैंक का ग्रॉस एनपीए चार दशमलव तीन नौ प्रतिशत घटकर चार दशमलव दो तीन प्रतिशत रह गया है। बैंक के नेट एनपीए की बात करें तो उसमें भी गिरावट हुई है। नेट एनपीए एक दशमलव तीन दो प्रतिशत घटकर एक दशमलव दो सात प्रतिशत रह गया है। नेट एनपीए बारह हज़ार एक सौ छिहत्तर करोड़ रुपए से घटकर ग्यारह हज़ार आठ सौ तेईस करोड़ रुपए रह गया। ये आंकड़ा तिमाही दर तिमाही के आधार पर बैंक के लोन ग्रोथ में बढ़ोतरी हुई है। साल दर साल के आधार पर बैंक का लोन ग्रोथ बारह प्रतिशत रहा। ये ग्रोथ तिमाही दर तिमाही के आधार पर एक दशमलव दो प्रतिशत की रही है। डिविडेंड का ऐलान, बैंक ने नतीजों का ऐलान के साथ ही निवेशकों के लिए डिविडेंड भी बांटा है। बैंक ने एक शेयर पर सोलह दशमलव एक रुपये डिविडेंड देने का ऐलान किया है। इससे पहले बैंक ने चौदह जून दो हज़ार तेईस को बारह रुपये, पंद्रह जून दो हज़ार बाईस को छः रुपया पचास पैसा, बारह जुलाई दो हज़ार सत्रह को एक रुपया और पच्चीस जून दो हज़ार पंद्रह को दस रुपया पचास पैसा और तीन जुलाई दो हज़ार चौदह को चार रुपया पचास पैसे का डिविडेंड दिया था। बैंक की ओर से इस बार अभी तक का सबसे ज़्यादा डिविडेंड देने का ऐलान किया है, जो सोलह रुपया दस पैसा का है।